एक ओर प्रशासन बजरी के अवैध खनन को रोकने की भरपूर कोशिश कर रहा है, वहीं दूसरी ओर बजरी माफिया खुलेआम प्रशासन की आंखों में धूल झोंक कर धड़ल्ले से बजरी का परिवहन कर रहे हैं। ताजा मामला टोंक के पीपलू का है, जहां देर रात पासरोटिया गांव में बजरी से भरे वाहन की टक्कर से एक युवक की मौत हो गई। जानकारी के मुताबिक पासरोटिया निवासी राजाराम झिराना कांटे से अपने गांव लौट रहा था, तभी बजरी से भरे वाहन ने उसकी बाइक को टक्कर मार दी, जिससे उसकी मौत हो गई। वहीं हादसे की सूचना पाकर मृतक के परिजनों ने पीपलू अस्पताल पहुंचकर हंगामा खड़ा कर दिया, जिसके बाद प्रशासन के आला अधिकारी मौके पर पहुंचे और पूरे मामले की जानकारी ली। ऐसे में मृतक के परिजनों ने पूरे मामले की निष्पक्ष जांच की मांग की है और साथ ही मुआवजे के रूप में 50 लाख और एक सरकारी नौकरी की भी मांग की। हालांकि पुलिस ने इस मामले में एक ट्रैक्टर चालक को गिरफ्तार किया है और फिलहाल मामले की जांच जारी है।